2024 लोकसभा चुनाव में भाजपा से मुकाबले के लिए कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के 28 दलों के बीच सीट शेयरिंग बड़ी चुनौती साबित हो सकती है। लोकसभा में कांग्रेस के बाद प्रमुख विपक्षी पार्टी tmc की सुप्रीमो mamtabanerjee ने कहा है कि पश्चिम बंगाल में उनकी पार्टी की भाजपा से सीधी टक्कर है। उधर महाराष्ट्र में शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के सांसद और प्रवक्ता sanjayrawat ने भी शुक्रवार को कहा कि लोकसभा चुनाव में दादरा और नगर हवेली सहित 23 सीटों पर शिवसेना लड़ती रही है और वह मजबूती से लड़ेगी। इन दो बयानों के बाद कांग्रेस के लिए सीट शेयरिंग का फॉर्मूला निकालना आसान नहीं होगा। एक एजेंसी के अनुसार बताया कि कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन के 28 दलों से सीट शेयरिंग पर जनवरी के पहले हफ्ते से बातचीत शुरू कर देगी। यह जानकारी कांग्रेस के एक सौ उनचालीसवें स्थापना दिवस के ठीक एक दिन बाद आई है। पार्टी ने इस दिन नागपुर में लोकसभा चुनाव का एक तरीके से आगाज कर दिया है। tmc चीफ और पश्चिम बंगाल की सीएम mamtabanerjee ने 28 दिसंबर को राज्य में अकेले लोकसभा चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की। उत्तर 24 परगना में एक रैली के दौरान ममता ने कहा कि हमें बीजेपी को सबक सिखाना है, किसी अन्य पार्टी को नहीं। बंगाल में tmc की सीधी टक्कर बीजेपी से है। इंडिया ब्लॉक देश की सभी सीटों पर साथ चुनाव लड़ेगा। सीट शेयरिंग के मुद्दे पर सभी पार्टियों से खुले मन की बात की जाएगी।